भारतीय सेना के जवानों ने मंगलवार को eastern ladakh इलाके में बड़ा सैन्य अभ्यास किया। इस अभ्यास में वायुसेना, भारतीय सेना की कई टुकड़ियों के जवान शामिल रहे। चीन के साथ सटे ladakh के इस हिस्से के साथ भारतीय सेना के जवानों की इस एक्सरसाइज का रणनीतिक रूप से काफी महत्व है। आपको बता दें, ऐसा पहली बार हुआ है जब भारतीय सेना के जवानों ने इस हिस्से में किसी तरह का सैन्य अभ्यास किया है। नॉर्थन कमांड के लेफ्टिनेंट जनरल रणबीर सिंह भी इस अभ्यास के गवाह बने। नॉर्थन कमांड की तरफ से इस अभ्यास की कुछ तस्वीरें सोशल मीडिया पर भी साझा की गई है। इस अभ्यास में कई वायुसेना के जवान आसमान से छलांग लगा रहे हैं, तो वहीं थल सेना के जवान टैंक के साथ अभ्यास कर रहे हैं। आपको बता दें, चीनी सेना लगातार इस हिस्से पे घुसपैठ करने की कोशिश करती रही है। कई बार यहां दोनों सेना के जवान आमने सामने भी हुए हैं। ऐसे में इस बीच भारतीय सेना के जवानों का अभ्यास चीन को भी सख्त संदेश देता है। इस अभ्यास के दौरान भारतीय सेना के जवानों ने आधुनिक तकनीक के हथियारों और सामग्री का इस्तेमाल किया। अभी कुछ दिन पहले ही ladakh में भारतीय और चीनी सेना के जवान आमने सामने आए थे। ladakh की पेंगोंग झील के किनारे के पास भारत और चीन के जवानों के बीच नोकझोंक हुई। दोनों देश इस बात को कई बार स्वीकार कर चुके हैं कि अभी भी सीमा को लेकर विवाद जारी है। हालांकि इस विवाद का दोनों देशों के रिश्तों पर असर नहीं होगा और साथ साथ ही बातचीत आगे बढ़ती रहेगी। न सिर्फ ladakh से सटे इलाके बल्कि उत्तराखंड के बाराहोती या फिर अरुणाचल प्रदेश के क्षेत्रों में भी चीनी सेना के जवान भारतीय जवानों से भिड़ते हुए नजर आए हैं। हमारी आज की इस रिपोर्ट में बस इतना ही। मैं इशिका जैन, Punjab Kesari delhi से। अगर आप हमारी ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को Like कीजिए और अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।